नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से पोस्टल स्टडीज़ के ऑनलाइन चैनल पे।
तो दोस्तों आज हम देखेंगे correspondence to president, vice president, central government ministers, certain high government officers when on move. हमारे देश के जो राष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति या फिर केंद्र सरकार के मिनिस्टर्स या फिर कुछ उच्च अधिकारी जो बड़े गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं, आईएएस वगैरह, अगर वो कभी दौरे पर जाते हैं कहीं तो उनके जो आर्टिकल्स होते हैं उनका कैसे हम डिलीवर करेंगे या फिर उनकी तरफ से जो आर्टिकल भेजे जाते हैं उनको कैसे भेजा जाएगा। ठीक है दोस्तों, 205 हमारा आर्टिकल नंबर है जो कि है कैंप आर्टिकल, स्पेशल बैग और कैंप बैग। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम देख लेते हैं ये किसके लिए यूज़ होता है। जैसा कि हमने पहले भी बताया, for president, vice president, ministers और बड़े ऑफिसर्स के लिए जब वो दौरे पर होते हैं। ठीक है दोस्तों, जब वो दौरे पर होंगे तो उनके जो आर्टिकल्स आएंगे वो ये कैंप आर्टिकल, स्पेशल बैग और कैंप बैग में हम वो देखेंगे। आगे चलते हैं। Fully prepaid uninsured camp articles of letter mail. ठीक है दोस्तों, फुली प्रीपेड और uninsured camp articles of letter mail, ये एक लिस्ट है यहाँ पे कौन-कौन से भेजे जा सकते हैं। Inland registered letter, unregistered letter, post card, newspaper और बुक एंड पैटर्न पैकेट्स, ये सभी आप कैंप आर्टिकल्स में भेज सकते हैं। ठीक है दोस्तों, वेदर ऑफिशियल पोस्टल आर्टिकल और प्राइवेट। ठीक है दोस्तों, इसमें ऐसा भी कुछ नहीं है कि सिर्फ आप ऑफिशियल पोस्ट आर्टिकल्स ही भेज सकते हैं, आप यहाँ पे प्राइवेट भी भेज सकते हैं। जैसे कि सिर्फ जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स वाले होते हैं, जैसा हमने इससे पहले भी पढ़ा था, अगर आपने कल की क्लास अटेंड की है, जैसे उसमें हमने पढ़ा था गवर्नमेंट के ऑफिसर्स जो आर्टिकल्स भेजते हैं गवर्नमेंट सर्विस स्टैम्प्स वाली ओ आई जी एस और ऑन है ना, वो सिर्फ उन्हीं को नहीं भेजा जा सकता है, बल्कि यहाँ पे प्राइवेट को भी भेजा जा सकता है। एड्रेस जो है आपको वो कैंप का डालना होगा। ठीक है दोस्तों, एड्रेस में कैंप डालना होगा without addition of post town. इसमें पोस्ट टाउन का नहीं होना चाहिए, वो कैंप होना चाहिए जहाँ पे वो मिनिस्टर या जो हमारे राष्ट्रपति है या फिर कोई जिनके लिए वो आर्टिकल है वो जहाँ पे रुके हैं, जहाँ दौरे पर गए हैं वो और कहीं पे वो रुके हैं, उस कैंप, उस जगह को हम कैंप कहेंगे और उसका ही एड्रेस होगा, पोस्ट टाउन नहीं होगा उसमें। ठीक है दोस्तों, आगे देख लेते हैं। Such articles are enclosed in special mail bags for each officer. ठीक है दोस्तों, हर एक ऑफिसर के लिए या हर एक मिनिस्टर के लिए स्पेशल मेल बैग्स, ठीक है दोस्तों, स्पेशल मेल बैग्स में वो आर्टिकल्स हो गए वो बंद करके आएँगे और हर एक आर्टिकल के लिए अलग बैग होगा। ऐसा नहीं है कि एक एक ही बैग में सभी के आर्टिकल्स आ जाएँगे, हर एक ऑफिसर के लिए अलग बैग होगा। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं इसको। Registered list in placed in every special bag. ठीक है दोस्तों, जितने भी स्पेशल बैग हो गए हर एक ऑफिसर के, उसमें एक रजिस्टर लिस्ट रखी जाएगी जिसमें डिटेल्स होगी रजिस्टर आर्टिकल्स की, कि क्या क्या उसमें रजिस्टर आर्टिकल्स है, रजिस्टर लिस्ट उसमें होगी। ठीक है दोस्तों, आगे register list must be sound must be signed in token of receipt. ठीक है दोस्तों, जो रजिस्टर लिस्ट है वो साइंड होनी चाहिए as a token of receipt, receipt के टोकन के रूप में उसे साइन करना होता है। आगे है empty bag is return to postal official. जो खाली बैग होगा यानी कि डिलीवरी कर दी गई है उसके बाद जो खाली बैग है वो पोस्टल ऑफिशियल, जो वो पोस्टल डिपार्टमेंट का ऑफिशियल लेके जाएँगे उस बैग को, उन्हें रिटर्न कर दिया जाएगा। Special bag will be deliver on all days. जो स्पेशल बैग्स होते हैं ये, यानी कि हमारे किसी मिनिस्टर के लिए या फिर जब वो दौरे पर होते हैं तो स्पेशल बैग्स जो होते हैं उनकी डिलीवरी ऑल डेज़ होती है, हर दिन होती है, संडे प्लस हॉलीडे, संडे और हॉलीडे कभी भी उनकी डिलीवरी हो सकती है। ठीक है दोस्तों, आगे है हमारा article addressed camp can be used special bag. ठीक है दोस्तों, आर्टिकल्स, जिन आर्टिकल्स पे कैंप एड्रेस लिखा है, एड्रेस में कैंप लिखा है, उन पे स्पेशल बैग यूज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आगे है नो डिस्क्रिमिनेशन, कोई भी भेदभाव नहीं होगा, चाहे वो ऑफिशियल लेटर हो या फिर प्राइवेट आर्टिकल हो। ठीक है दोस्तों, और नेम और डेजिग्नेशन हो, ऐसा नहीं है कि कोई भी इसमें भेदभाव नहीं किया जाएगा कि ये ऑफिशियल लेटर है तो इन्हें पहले भेजा जाएगा, प्राइवेट आर्टिकल को बाद में भेजा जाएगा। वो जो है वो सेम जैसे वो आएँगे वैसे ही उन्हें भेजा जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसमें कोई भेदभाव नहीं होगा कि ये किसी बड़े ऑफिसर का है, ये किसी छोटे ऑफिसर का है, तो उसमें कोई भेदभाव की गुंजाइश नहीं रहती है। आगे चलते हैं, आगे है हमारा articles address to post town. दोस्तों जैसा कि अभी हमने पढ़ा था कि जो कैंप एड्रेस होना चाहिए उसमें अगर आपने मिनिस्टर्स को वो भेजना है, अगर आपने वहाँ पे आपके जो आर्टिकल है उसमें पोस्ट टाउन का एड्रेस डला है, ठीक है दोस्तों, तो only send to post town, तो सिर्फ वो पोस्ट टाउन में भेजा जाएगा, वो कैंप में फिर डिलीवर नहीं हो पाएगा। ठीक है दोस्तों, और नो रीडायरेक्शन कैंप और post town, redirection camp articles या पोस्ट टाउन आर्टिकल्स में व्हेन मिनिस्टर्स ऑन मूव, जब दौरे पर होते हैं तो रीडायरेक्शन नहीं होती है उसकी, चाहे वो कैंप में आपने भेजा हो वहाँ से पोस्ट टाउन करना हो या पोस्ट टाउन से कैंप करना हो, तो इसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आगे addressed neither to post town nor camp send to H Q.
अगर ना ही पोस्ट टाउन का एड्रेस है ना ही कैंप का, तो उसे हेडक्वार्टर में भेज दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे हमारा parcel money order, insured article, value payable article और ड्यू आर्टिकल्स। ठीक है दोस्तों, या फिर पार्सल्स, मनी ऑर्डर, बीमा किए हुए आर्टिकल और वैल्यू पेबल आर्टिकल और ड्यू आर्टिकल्स जिनमें कि कोई पोस्टेज शुल्क या कुछ देने को बाकी रह गया है, ऐसे जो आर्टिकल्स हैं उनको स्पेशल बैग्स में डिलीवर नहीं किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, स्पेशल बैग्स में उन्हें डिलीवर नहीं किया जाएगा। और एड्रेस टू पोस्ट, और जो ऐसे आर्टिकल्स है यानी कि ये parcel, money order, insured article, value payable article और ड्यू आर्टिकल, इन सभी का जो एड्रेस है वो पोस्ट टाउन होना चाहिए। इनका कैंप नहीं होगा। कैंप किसका होगा वो हमने पहले एक लिस्ट देखी थी उनका। आगे देख लेते हैं हम, आगे हमारा ऑफिस फाइल्स, ऑफिशियल पेपर्स। ठीक है दोस्तों, टू और फ्रॉम कैंप। ठीक है दोस्तों, अगर कोई ऑफिस की फाइल्स है या फिर कोई ऑफिशियल पेपर है गवर्नमेंट के, तो उन्हें कैंप से भेजा भी जा सकता है और कैंप के लिए भेजा भी जा सकता है। ठीक है दोस्तों, दोनों ही सिनेरियो इसमें काम करेंगे। कैंप से भी भेज सकते हैं और कैंप से भी भेज सकते हैं और कैंप के लिए भी भेज सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और ऐसी फाइल्स को यानी कि ऑफिशियल फाइल्स को या फिर ऑफिशियल पेपर को, ठीक है दोस्तों, इनक्लोज्ड बंद होने चाहिए वो बैग में। ठीक है दोस्तों, बैग में क्लोज्ड होने चाहिए वो, इनक्लोज्ड यानी कि अच्छे से पैक होने चाहिए वो बैग में, जो कि प्रोवाइडर प्रोवाइड किया जाएगा सेंडर के द्वारा। ठीक है दोस्तों, ये जिम्मेदारी किसकी बनती है, सेंडर की, कि वो जो आर्टिकल्स है ऑफिशियल पेपर्स और ऑफिशियल फाइल्स वो बैग में इनक्लोज्ड अच्छे से पैक हो, वो जिम्मेदारी है प्रोवाइडेड बाय सेंडर। वो बैग प्रोवाइड करने की जिम्मेदारी सेंडर की होगी। ठीक है दोस्तों, चाहे वो कैंप से भेजा जा रहा है या फिर कैंप के लिए भेजा जा रहा है। ठीक है दोस्तों, आगे हमारा can be sent as camp bag. Camp bag के द्वारा इस कैंप बैग के जैसे इसे सेंड किया जा सकता है, इसे भेजा जा सकता है। और booked at rate of parcel air mail, air parcel, letter mail. ठीक है दोस्तों, पार्सल, एयर पार्सल और लेटर मेल के जो रेट होंगे उन्हीं पे ये बुक किए जाएंगे। आगे देखते हैं, आगे अब इनको अलग-अलग से देख लेते हैं। पार्सल, पार्सल को कैसे बुक किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, camp bag booked as parcel. ठीक है दोस्तों, कैंप बैग, ठीक है दोस्तों, ये कैंप बैग कौन सा होगा जिसमें कि ऑफिशियल फाइल्स वगैरह भेजी जा रही है, ऑफिशियल पेपर्स भेजे जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो उसे बुक किया जाएगा पार्सल रेट्स में। ठीक है, सेंट बाय सरफेस रूट, और सरफेस रूट के द्वारा इसे भेजा जा रहा है, है ना। Charge as parcel weighing ten K G, अगर उसका वेट टेन के जी है तो उसे चार्ज किया जा रहा है पार्सल वेट के हिसाब से, प्लस रजिस्ट्रेशन फीस आपको उसमें देनी होगी, plus in incidental charge plus accidental charge देना होगा सोलह रुपये का। ठीक है दोस्तों, कितना रुपये चार्ज देना होगा एक्सीडेंटल पार्सल में? सोलह रुपये, और पार्सल के रेट पे ही उसे चार्ज किया जाएगा और रजिस्ट्रेशन फ़ीस देनी होगी। आगे है हमारा एयर पार्सल, अगर उसे बाय एयर भेजा जाएगा, बुक ये भी एज पार्सल ही होगा। ठीक है दोस्तों, air parcel rate, air parcel rate में इसे बुक किया जाएगा, प्लस रजिस्ट्रेशन फ़ीस देनी होगी उसमें आपको, प्लस इंसिडेंटल चार्ज, जो एक्सीडेंटल चार्ज है वो छः रुपये इसमें होगा, और सरफेस रूट पे सोलह रुपये और एयर रूट पे सिक्स रुपीज़। ठीक है दोस्तों, आगे हमारा लेटर मेल। लेटर मेल के लिए दोस्तों सिर्फ आपको रजिस्ट्रेशन फ़ीस देनी होगी, all charges prepaid at as centre sender stamp. ठीक है दोस्तों, और बाकी जो जितने भी चार्ज होंगे वो सेंडर स्टैम्प जो टिकट लगी होगी उसमें उसके रूप में वो प्रीपेड होंगे लेटर मेल के उसमें। ठीक है, आगे देखते हैं हम, आगे हमारा कैंप बैग्स। कैंप बैग्स की डिलीवरी संडे हॉलीडे, संडे और हॉलीडेज़ में भी हो सकती है और बुक भी हो सकती है ये और डिलीवर भी हो सकते हैं कैंप बैग्स जो होते हैं। ठीक है दोस्तों, कैंप बैग में अब क्या होने चाहिए, दो लेबल्स लगे होने चाहिए कैंप बैग्स में। ठीक है दोस्तों, पहला जो लेबल है वो होना चाहिए एड्रेस लेबल। ठीक है, एड्रेस लेबल में एड्रेस एंड नेम, ठीक है, एड्रेस और नाम, पूरा नाम होना चाहिए। जैसा कि हमने पिछली क्लास में भी पढ़ा, जब भी किसी ऑफिसर का, किसी ऑफिशियल का नाम लिखा जाता है या पोस्ट का नाम लिखा जाता है तो उनका जो नाम है वो पूरे में लिखा होना चाहिए। जैसे कि एसपी होता है हमारे, है ना, वो सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट भी होते हैं, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस भी होते हैं, तो उनका पूरा जो फुल नेम होना चाहिए। ठीक है, और फुल नेम जैसा हम देख रहे हैं, address and full name of addressee. ठीक है दोस्तों, पता और पता धारक का पूरा नाम। ठीक है, आगे पहला लेबल था एड्रेस लेबल, जिसमें कि नाम और पूरा पता होना चाहिए। दूसरा जो लेबल है वो है टैग लेबल। ठीक है दोस्तों, इसमें टैग होना चाहिए कि कौन सा ये आर्टिकल है, टैग लेबल। आगे देखते हैं, आगे हमारा क्लॉज नंबर 206, tour programme of high officer. ठीक है दोस्तों, अब हाई ऑफिसर्स के टूर प्रोग्राम, यह विशेष दौरे के हकदार। ठीक है दोस्तों, ऐसे विशेष दौरे के हकदार उच्च अधिकारी, वो उच्च अधिकारी जो विशेष दौरे के हकदार होते हैं, है ना, के दौरों के कार्यक्रम, उनके दौरों के जो कार्यक्रम हैं उनके बारे में हम देख लेते हैं। Timely and exact information of officer to post office. ठीक है दोस्तों, उनकी टाइमिंग और एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन है ना उनके दौरे की होनी चाहिए पोस्ट ऑफिस में, है ना। उन्हें, उनको पोस्टल डिपार्टमेंट में पूरी जो उनका कार्यक्रम है उसकी उनको डिटेल देनी होगी तभी, क्योंकि अगर उनके कार्यक्रम का डिटेल ही नहीं पता होगा तो उनके कैंप में कैसे डिलीवर हो पाएँगे आर्टिकल्स ना। इसमें क्या क्या होना चाहिए? टूर प्रोग्राम डेट, जो टूर का प्रोग्राम है उसकी तारीख क्या रहेगी, कब निकलना है, टाइम कब उन्होंने निकलना है, डिपार्चर का टाइम यानी कि प्रस्थान करने का टाइम क्या रहेगा, अराइवल टाइम क्या रहेगा, कब वो पहुंचेंगे, है ना, उनका रूट क्या रहेगा, बाय एयर जाएंगे, बाय रोड जाएंगे या फिर किस किस शहर को कवर करते हुए जाएंगे, हॉल्स क्या रहेंगे, कहाँ कहाँ वो रुकेंगे, है ना, और वे ऑफ जर्नी, जैसे कि हमने ऊपर भी देखा कि उनका जो रास्ता होगा जर्नी का वो क्या रहेगा, ये सब जो डिटेल्स होती है वो पोस्ट ऑफिस में होनी चाहिए। और routing of all camp article required, है ना, पोस्ट के माध्यम से सभी शिविर लेखों का मार्ग होना चाहिए। और ऑल कैंप, जैसे दौरे में जितनी जितनी जगह रुकेंगे, जहाँ जहाँ पे उन्हें उन्हें रुकना है, उन सभी कैंप्स की डिटेल होनी चाहिए, उन सभी कैंप्स के मार्ग की वो मार्गों का पता होना चाहिए, डिटेल होनी चाहिए कि कहाँ कहाँ रुकेंगे, है ना। और convenience of camp bag from secretariat to camp and vice versa, सचिवालय से उच्च अधिकारियों के शिविर में कैंप बैग के आगमन की आवश्यकता, ठीक है दोस्तों, उनके जो सचिवालय है, सेक्रेटरीट वगैरह, वहाँ से जो हायर ऑफिसर्स हैं उनके शिविर में यानी कि उनके कैंप में जो कैंप बैग्स है उनकी आगमन की आवश्यकता क्या रहेगी, ठीक है दोस्तों, वो सभी डिटेल्स होनी चाहिए। आगे है हमारे ऑफिसर्स, ठीक है दोस्तों, और अथॉरिटी, अगर कोई कौन ऑफिसर आते हैं तो किसके पास अथॉरिटी होती है उसके लिए। अगर प्रेसिडेंट या पीएम या फिर मिनिस्ट्री से कोई आता है, आ, हमारे जैसे कि हमारे प्रेसिडेंट आते हैं या फिर हमारे वाइस वाइस प्रेसिडेंट आते हैं या फिर प्राइम मिनिस्टर आ रहे हैं या फिर कोई बहुत ही ख़ास यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्टर दौरे पे आ रहे हैं, तो जो अथॉरिटी होती है वो डीजी की रहती है, ठीक है दोस्तों। अगर गवर्नर्स आ रहे हैं तो जब गवर्नर्स आते हैं तो ये स्टेट का आ जाता है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि हर प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट देश का होता है, पर जो गवर्नर्स होते हैं वो हर राज्य के अपने होते हैं। तो जब गवर्नर्स का आएगा, यहाँ पे पीएमजी है, पर सीपीएमजी सीपीएमजी की वो रहेगी, इसमें अथॉरिटी रहेगी, ठीक है दोस्तों। जब डीजी आते हैं ये है ना, तो HOC head of the circle जो है उनकी अथॉरिटी रहती है इसमें। टूर प्रोग्राम, जो टूर प्रोग्राम है जैसे कि हमने पहले भी इस आर्टिकल के शुरुआत में देखा था, इस क्लॉज के जो टूर प्रोग्राम है वो एडवांस में पूरा बताया होना चाहिए कि क्या क्या उनका प्रोग्राम रहेगा। ठीक है दोस्तों, एनी चेंज इन टूर, अगर टूर में कोई चेंज हो जाता है तो जो अथॉरिटी रहेगी वो local SP, local superintendent of post, SRM, AMS इनकी रहेगी। अगर कोई भी टूर में चेंज होता है तो इनकी अथॉरिटी रहेगी। ठीक है दोस्तों, आगे हमारा article for person accompanying high officer on tour. ठीक है दोस्तों, दौरे पर उच्च अधिकारी के साथ जाने वाले व्यक्तियों के लिए लेख। कोई व्यक्ति अगर दौरे पर उच्च अधिकारी या फिर पीएम के साथ गए हैं, कोई अन्य व्यक्ति ऑफिशियल ही, अगर उनके लिए कोई लेख आते हैं, उनके लिए कोई आर्टिकल आते हैं, तो उनको क्या किया जाएगा, उनको दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो देख लेते हैं। PO does not recognise the right. ठीक है दोस्तों, जो पोस्ट ऑफिस है वो ये राइट नहीं रखता है। ठीक है दोस्तों, कि वो जो अपने दौरे पर उनके साथ व्यक्ति आया उनको आर्टिकल डिलीवरी करने की। नो स्पेशल अरेंजमेंट, कोई स्पेशल अरेंजमेंट उनके लिए नहीं है, नहीं किए जाते। केयर ऑफ हाई ऑफिसर, अगर जो उनका एड्रेस आ रहा है जिनके नाम पे वो व्यक्ति के लिए जो उच्च अधिकारी के साथ आए हैं दौरे पे, अगर उनके लिए आ रहा है कोई आर्टिकल और उसमें लिखा है केयर ऑफ हाई ऑफिसर, जिस हाई ऑफिसर के साथ वो आ रहे हैं उनके केयर ऑफ में है, तो वो डिलीवर किया जाएगा, वैसे नहीं होगा, वैसे कोई इसमें खास प्रबंध नहीं होंगे उनके लिए। ठीक है दोस्तों, ये थे हमारे अभी तक के। अब आगे बढ़ते हैं हम, आगे हमारा दोस्तों जनरल प्रोहिबिशन। ठीक है दोस्तों, सामान्य निषेध। ठीक है दोस्तों, क्या क्या है सामान्य निषेध, यानी कि ऐसी वस्तुएँ या कि ऐसी निषेध चीज़ें। अभी हमने पढ़ा कि अगर हमारे ऑफिसर्स, हायर ऑफिसर्स, हमारे कोई नेता, सेंट्रल गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स, ये सभी दौरे पे होते हैं तो उनके आर्टिकल्स को कैसे भेजा जाएगा या उनके द्वारा जो आर्टिकल्स भेजे जा रहे हैं, इससे पहले हमने वो पढ़ा, तो उनको कैसे भेजा जाता है। अब हम पढ़ेंगे ऐसे आर्टिकल्स जो नहीं भेजे जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये है निषेध आर्टिकल्स। क्या क्या निषेध हैं जिनको हम पोस्ट, पोस्ट के माध्यम से, भारतीय इंडियन पोस्ट के माध्यम से नहीं भेज सकते हैं। ठीक है, जनरल प्रोहिबिशन। इसमें सबसे पहले अगेंस्ट एनी लॉ टेम्परेरी, या कोई टेम्परेरी लॉ है या फिर फिक्स्ड लॉ है, उसके लिए अगर वो किसी लॉ के अगेंस्ट है तो वो चीज़ आप बिल्कुल भी नहीं भेज सकते हैं। एनी इंसिडेंट और इनडिसेंट और अब्सेंस। ठीक है दोस्तों, अभद्र और अश्लील, ना ही कोई अभद्र चीज़ आप भेज सकते हैं, ना ही कोई अश्लील चीज़, यानी कि कोई भी अभद्र प्रिंटिंग नहीं भेज सकते हैं जिसमें कि छपाई हुई हो अभद्र तरीके से या फिर अश्लीलता।
वाली फ़ोटोज़ नहीं भेज सकते हैं आप, लिटोग्राफी, इंग्रेविंग, उत्कीर्ण बुक्स नहीं भेज सकते और कार्ड्स नहीं भेज सकते जिनमें अभद्रता या अश्लीलता के कोई कंटेंट होंगे। ठीक है दोस्तों, ये पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आप नहीं भेज सकते। आगे देखते हैं, आगे हमारा letter, post card, packet, parcel. ठीक है दोस्तों, letters, post card, packet, parcels in और इन इट और कवर वर्ड डिज़ाइन। ठीक है दोस्तों, अगर इनके कवर पे या फिर इनके अंदर या कुछ लिखा है या फिर इनका डिज़ाइन अभद्र है, अश्लील है या फिर देशद्रोह को सपोर्ट करने वाला है या फिर बहुत ही खतरनाक भयावह धमकी देने वाला है या फिर कोई ऑफेंसिव है, किसी को जिससे आपत्ति हो सके या किसी के लिए भड़काऊ बयान देने वाला है, जिससे किसी की जिससे किसी को आपत्ति हो। ठीक है दोस्तों, ऐसी ऐसे letter, post card, packet, parcels भी नहीं भेजे जा सकते जिनमें ऐसा कुछ लिखा हो या उनके कवर में ऐसा कोई डिज़ाइन हो। ठीक है दोस्तों, आगे हमारा क्या क्या नहीं भेज सकते हैं हम वो देख रहे हैं हम। एनी एक्सप्लोसिव, कोई भी विस्फोटक चीज़ें है ना, इनफ्लेमेबल ज्वलनशील पदार्थ, डेंजरस खतरनाक पदार्थ, फिल्टी कोई भी गंदी चीज़ें, नॉक्सिडस कोई भी विषाक्त चीज़ें, जहर वगैरह, इन सभी को नहीं भेज सकते हैं आप। ठीक है दोस्तों, सब्सटेंस ये हमने क्लॉज 152 153 में भी देखे हैं। आगे देखते हैं हम इनफ्लेमेबल्स। ठीक है दोस्तों, इनफ्लेमेबल्स क्या क्या नहीं भेज सकते हैं। लिक्विड्स, ऐसे लिक्विड्स इनफ्लेमेबल्स नहीं भेज सकते हैं जिनका जो फ्लैशिंग पॉइंट है उन पे जो उनका आग पकड़ने का पॉइंट है वो 200 फ़ारेनहाइट डिग्री है, उससे नीचे है जिनका, उन फ्लेमे उन लिक्विड्स को नहीं भेज सकते हैं। स्पिरिट को नहीं भेज सकते हैं जिनका फ्लैश पॉइंट 90 फ़ारेन है ना, ऐसी स्पिरिट्स को भी नहीं भेज सकते है ना, स्पिरिट जो होती है उनको नहीं भेजा जा सकता है जिनका जो फ्लैश पॉइंट है, आग लगने का जो उनका पॉइंट है वो 90 फ़ारेनहाइट डिग्री और उनसे नीचे है, उनको भी नहीं भेज सकते हैं। और वार्निशेस इनको भी नहीं भेज सकते हैं आप जो फ्लेमेबल है। ठीक है दोस्तों, इनफ्लेमेबल है जो कि आग लग सकती है जिसमें। आगे हम देखते हैं शार्प शार्प इंस्ट्रूमेंट। ठीक है दोस्तों, कोई भी चाकू छुरी ये सभी चीज़ नहीं आप भेज सकते हैं, शार्प इंस्ट्रूमेंट्स नहीं भेज सकते हैं, यहाँ तक कि आप पिन भी यूज़ नहीं कर सकते, पिन मे नॉट यूज़. ठीक है दोस्तों, पिन भी यूज़ नहीं की जा सकती है। आगे है लिविंग क्रिएचर, ना ही कोई जीवित प्राणी भेज सकते हैं जो कि किसी आर्टिकल, पोस्टल आर्टिकल को इंजरी पहुंचा पाए या फिर किसी जो ऑफिशियल है उनको इंजरी पहुंचा पाए, ना ही ऐसा कोई जीवित प्राणी भेजा जा सकता है। आगे देख लेते हैं और क्या क्या नहीं भेजा जा सकता है। इसमें है टिकट प्रपोजल एडवर्टाइजमेंट ठीक है दोस्तों, ना ही टिकट, ना ही प्रपोजल और ना ही एडवर्टाइजमेंट, ना ही विज्ञापन, ना ही टिकट और ना ही प्रपोजल भेजा जा सकता है लॉटरी का, ठीक है दोस्तों, किसका? लॉटरी का नहीं भेजा जा सकता है। और एनीथिंग रिलेटेड टू लॉटरी, और ना ही लॉटरी से रिलेटेड कुछ भी भेजा जा सकता है, यानी कि लॉटरी की एडवर्टाइजमेंट भी नहीं कर सकते आप, बाय पोस्ट प्रपोजल भी नहीं भेज सकते और ना ही लॉटरी के रिलेटेड कुछ भी भेजा जा सकता है, क्योंकि ये अगेंस्ट द लॉ है। आगे है न्यूज़पेपर, ठीक है दोस्तों, ऐसे न्यूज़पेपर भी नहीं भेजे जा सकते which do not follow press and registration of book act 1867 ठीक है दोस्तों, ऐसे न्यूज़पेपर्स को भी नहीं भेजा जा सकता है जो गाइडलाइंस है जो press and registration book act अठारह सौ सड़सठ उसको जो फॉलो नहीं करते हैं उसकी गाइडलाइंस को, ऐसे न्यूज़पेपर्स को भी नहीं भेजा जा सकता है। आगे हमारा गोल्ड कॉइन और बुलियन, ठीक है दोस्तों, अबाउट टेन थाउजेंड है ना, गोल्ड कॉइन और बुलियन, सोने के सिक्के, सो, सोने, सोना, सिक्के और बुलियन जो है दस हज़ार से ऊपर के वो भी नहीं भेजे जा सकते। और articles having more than one address, ऐसे आर्टिकल्स जिनमें एक से ज़्यादा एड्रेस है वो भी नहीं भेजे जा सकते। ठीक है दोस्तों, ये हमने दस कैटेगरी में बांटा है इसको, है ना, कि क्या क्या चीज़ें नहीं भेजे जा सकते। अब आगे देख लेते हैं हम। आगे हमारा क्लॉज नंबर 210 लोकल प्रोहिबिशन, स्थानीय निषेध। ठीक है दोस्तों, अभी तक हमने पढ़ा वो था पूरे इनलैंड पोस्ट में, यानी कि पूरे भारत के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पोस्ट है, पोस्टल डिपार्टमेंट है, उसके अंदर क्या नहीं भेजा जा सकता। अब कुछ आ, हर एक अलग अलग राज्य के लोकल स्थानीय निषेध होते हैं, लोकल प्रोहिबिशन होते हैं, वो क्या है। ठीक है दोस्तों, नंबर ए है इसमें, पहला है between two places in India. ठीक है दोस्तों, दो जगहों के भीतर इंडिया में ना ही भेजा जा सकता है, ना ही वहाँ से मंगवाया जा सकता है। क्या नहीं मंगाया जा सकता है? ओपियम, ओपियम यानी कि अफीम, मॉर्फिया, ठीक है, कोका लीव्स और इंडियन हेम्प। इंडियन हेम्प क्या होती है? चरस, भांग, गांजा। ये ही, ये सभी चीज़ें यानी कि जो कि ये ड्रग्स होते हैं, इन्हें ना ही भेजा जा सकता है, ना ही between two places in India, किसी भी, किन्हीं भी दो स्थानों के बीच में भारत में इन्हें नहीं भेजा जा सकता है। ठीक है, एक्सेम्पशन है इसमें, कुछ छूट मिली हुई है इसमें, और वो छूट किसे मिली है? गवर्नमेंट को। ठीक है, ओनली पार्सल प्लस डिक्लेरेशन, सिर्फ पार्सल में भेजा जा सकता है इसे, प्लस डिक्लेरेशन होना चाहिए। इसका जो है एक डिक्लेरेशन होना चाहिए राइटिंग में, ठीक है दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफिशियल की तरफ से नाम होना चाहिए उनका, डेजिग्नेशन होना चाहिए, ठीक है दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफिशियल का जो वो पार्सल भेज रहे हैं उनका नाम प्लस उनका डेजिग्नेशन और सेंडर एंड एड्रेसी, ठीक है, उनका नाम, डेजिग्नेशन सेंडर का भी और एड्रेसी का भी, भेजने वाले का भी और जिसको भेजा जा रहा है उनका भी, ठीक है दोस्तों। और कंटेंट की डिटेल होनी चाहिए कि आप क्या भेज रहे हैं पार्सल में, है ना। Indent number plus date, date भी लिखी होनी चाहिए और इंडेंट नंबर भी होना चाहिए उसका लिखा हुआ। आगे देखते हैं और किसको एक्सेम्पशन है इसमें, रिकॉग्नाइज्ड मेडिकल प्रिपरेशन, ठीक है, मान्यता प्राप्त चिकित्सा, ठीक है, ऐसे चिकित्सा के संस्थान जो कि मान्यता प्राप्त है, अगर वो किसी मेडिकल यूज़ के लिए ले रहे हैं तो उन्हें भी भेजा जा सकता है, है ना। इसमें एक्सेप्शन है opium, morphia, coca leaves, hemp, cocaine, ठीक है दोस्तों। इसमें मान्यता प्राप्त मेडिकल चिकित्सा के लिए भी एक एक्सेप्शन है, opium, morphia, coca leaves, hemp यानी कि हेम्प, बांग, चरस, गांजा और कोकीन जो है वो भेजी जा सकती है sent by post by an chemist licence, ठीक है दोस्तों। सिर्फ ये केमिस्ट लाइसेंस के द्वारा भेजी जा सकती है, वैसे नहीं, विदाउट लाइसेंस के नहीं भेजा जा सकता है इन्हें। आगे देख लेते हैं हम, कंडीशंस है कुछ इसमें भेजने के लिए। आपका जो सबसे पहले भेजा जाएगा, कैसे भेजा जाएगा, वो पार्सल पोस्ट, पार्सल पोस्ट में भेजा जाएगा, यानी कि पार्सल के रूप में भेजा जाएगा। और जो वो है इंश्योर्ड होना चाहिए आपका पार्सल, उसका बीमा करवाया हुआ होना चाहिए। Transmission is not prohibited by state government, ठीक है दोस्तों। जो ट्रांसमिशन है यानी कि पार्सल को जो ले जाना है पोस्ट के माध्यम से, वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से बाध्य, यानी कि रुकावट नहीं होनी चाहिए उसमें या कोई निषेध नहीं होना चाहिए उसमें, ठीक है। और dispatching PO, after dispatching PO, post office से निकलने के बाद स्टेट गवर्नमेंट की कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए उसमें। प्लस और क्या होना चाहिए, परमिट इशू बाय अथॉरिटी, और अथॉरिटी जो अथॉरिटी होती है उन्हें एक परमिट इशू करना करना चाहिए, है ना। ये कंडीशंस है इसके लिए। कहाँ पे करना चाहिए, डेस्टिनेशन स्टेट पे, यानी कि जैसे एक स्टेट से दूसरे स्टेट के लिए भेजा है तो जिस स्टेट के लिए भेजा है उस स्टेट के लिए एक परमिट इशू करना चाहिए अथॉरिटी को, या फिर उस जगह के लिए जहाँ पे उसे भेजा गया है, ठीक है दोस्तों। आगे है डिक्लेरेशन मस्ट, इसमें भी डिक्लेरेशन मस्ट है, यानी कि डिक्लेयर किया जाना चाहिए भेजने वाले की तरफ से कि इसमें क्या भेजा जा रहा है। डिक्लेरेशन में क्या-क्या होना चाहिए, नेम ऑफ सेंडर, सेंडर का नाम होना चाहिए कि जिसने भेजा है उनका नाम क्या है, कंटेंट्स क्या उसमें भेजा गया है, उनका परमिट नंबर, जो उनका जो परमिट है उसका नंबर क्या है, और number of licence of sender, ठीक है, जो उनका लाइसेंस है भेजने वाले का, जैसा हमने इससे पहले पढ़ा था विदाउट लाइसेंस नहीं भेज सकते, तो जो उस लाइसेंस का नंबर है वो भी लिखा हुआ होना चाहिए डिक्लेरेशन में, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है इसमें। आगे देख लेते हैं हम, आगे है पोर्ट ब्लेयर एंड नैनकौरी, ठीक है दोस्तों, पोर्ट ब्लेयर और नैनकौरी में क्या नहीं भेज सकते हैं, या पोर्ट ब्लेयर और नैनकौरी में लोकल जो प्रोहिबिशन है, वहाँ के जो स्थानीय निषेध है वो क्या क्या है। Skin and feather of all birds except domestic birds, not ostrich, ठीक है दोस्तों, स्किन यानी कि उनकी त्वचा और उनके पंख, ठीक है, ऑल बर्ड्स, ठीक है, एक्सेप्ट डोमेस्टिक। डोमेस्टिक बर्ड्स वो होते हैं जो कि आपके पालतू होते हैं, मुर्गियाँ ये सब। जितने भी, इसका कहने का मतलब है कि जितने भी जंगली, जंगल में मिलने वाले जो भी पक्षी हैं उनकी स्किन नहीं भेजी जा सकती है, ना ही उनके पंख भेजे जा सकते हैं, ठीक है, डोमेस्टिक बर्ड्स को छोड़ के। डोमेस्टिक बर्ड्स के भेज सकते हैं, पर जो जंगली बर्ड्स हैं उनके नहीं भेज सकते हैं। और डोमेस्टिक बर्ड्स में ऑस्ट्रिच नहीं है, ऑस्ट्रिच के भी नहीं भेजे जा सकते हैं पंख वगैरह, ठीक है दोस्तों, पंख और स्किन। आगे इसमें ड्रग एंड नारकोटिक्स, ठीक है दोस्तों, ड्रग एंड नारकोटिक्स नहीं भेजे जा सकते हैं, है ना। डेंज ये अंडर डेंजरस ड्रग एक्ट 1930 के अंडर इसको नहीं भेजा जा सकता है। आगे देख लेते हैं पंजाब एंड दिल्ली, पंजाब और दिल्ली के क्या, दिल्ली के क्या लोकल प्रोहिबिशन है। कोका लीव्स और हेम्प, भांग, चरस, गांजा, इन सभी को नहीं भेजा जा सकता है और ना ही कोका लीव्स को भेजा जा सकता है पंजाब और दिल्ली में। आगे है पंजाब, पंजाब से क्या नहीं भेजा जा सकता है, कच्छ, ठीक है दोस्तों, कच्छ ये एक प्रकार का ड्रग होता है, ठीक है, इसे नहीं भेजा जा सकता है, सिर्फ एक ही कंडीशन पे भेजा जा सकता है जब तक वो ऑफिसर के, जो जे के के ऑफिसर होते हैं उनके साइन के बगैर नहीं भेजा जा सकता है। आगे देख लेते हैं, आगे है Punjab, UP, J and K, Tamil Nadu, West Bengal, Assam, Himachal Pradesh, Orissa, ठीक है दोस्तों, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ स्टेट्स है। इन स्टेट्स से अदर स्टेट में, ठीक है दोस्तों, इन आठों स्टेट्स से किसी अदर स्टेट में लेटर या सैंपल पोस्ट के माध्यम से, ठीक है दोस्तों, लेटर या सैंपल पोस्ट के माध्यम से एक इंसेक्ट होता है, एक कीड़ा टाइप होता है, सैन जूस इन इंसेक्ट, उसे नहीं भेजा जा सकता है, ठीक है दोस्तों, इन आठों स्टेट्स में से। आगे देखते हैं, आगे है तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, ठीक है दोस्तों, तमिलनाडु से, केरला से और कर्नाटका से किसी भी स्टेट में, है ना, और लेटर और सैंपल पोस्ट के माध्यम से इकेरिया पुर पुरचासी, ठीक है दोस्तों, इकेरिया पुरचासी नाम का एक इंसेक्ट वहाँ पे भी पाया जाता है और उसे भी नहीं भेजा जा सकता है बाहर, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका से, साउथ की ये स्टेट्स है। आगे है महाराष्ट्र, केरला और उड़ीसा, ठीक है दोस्तों, महाराष्ट्र, केरला और उड़ीसा में एक बंची टॉप मोसेल, ठीक है दोस्तों, बंची टॉप मोसेल नाम की एक बीमारी पाई जाती है और उसके जीवाणुओं को भी आप बाहर नहीं भेज सकते हैं। महाराष्ट्र, केरला और उड़ीसा से बाय पोस्ट के माध्यम से तो बिल्कुल ही निषेध है ये। ठीक है दोस्तों, ये थे हमारे लोकल प्रोहिबिशन। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखते हैं हम क्लॉज नंबर 211 में ट्रीटमेंट ऑफ इंजूरियस आर्टिकल। ठीक है, इंजूरियस यानी कि चोट या चोट पहुंचाने वाले आर्टिकल्स, ठीक है, जो कि खतरनाक हो सकते हैं, उनका ट्रीटमेंट कैसे किया जाएगा। पोस्ट मास्टर डिटेन एचओसी, ठीक है, सस्पेक्ट इंजूरियस मेल और पर्सन, यदि पोस्ट मास्टर को किसी पर्सन पे जो कोई आर्टिकल भेज रहा है उस पे सस्पेक्ट है या फिर किसी आर्टिकल पे सस्पेक्ट है, पोस्ट मास्टर को उन पे संदेह हो जाता है, तो उस आर्टिकल को जो है डिटेन कर दिया जाता है, अपने पास रख लिया जाता है नज़रबंद करके, और उसे एचओसी में भेज दिया जाता है। ठीक है, अगर ऐसे आर्टिकल्स जो इंजूरियस है यूजिंग पिन्स, ठीक है दोस्तों, अगर आप पिन्स यूज़ करते हो रेगुलरली, जैसा कि हमने पढ़ा था शार्प इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ नहीं किए जा सकते, यानी कि पिन्स भी नहीं। अगर आप रेगुलरली पिन्स यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि एक ही बार में आपने पिन्स यूज़ की और आपको वो आरटीएस कर दिया जाएगा, पर अगर आप रेगुलरली पिन्स यूज़ कर रहे हैं तो वो आपका एक दो बार के बाद आरटीएस हो जाएगा, वो रिटर्न टू सेंडर हो जाएगा, उसे आगे नहीं डिलीवर किया जाएगा। आगे हमारा ट्रीटमेंट ऑफ प्रोहिबिटेड और ड्यूरेबल आर्टिकल, निषिद्ध या टिकाऊ लेखों का उपचार। ठीक है दोस्तों, उन लेखों का उपचार जो कि या फिर प्रोहिबिटेड है या फिर ड्यूरेबल है, यानी कि ज़्यादा चलने वाले हैं। ठीक है, कंटेंट आर्टिकल अगेंस्ट लॉ, ऐसा कंटेंट, ऐसी चीज़ या फिर ऐसा आर्टिकल जो कि अगेंस्ट लॉ है, ठीक है, कानून के विरुद्ध है, उसे रिटर्न टू सेंडर कर दिया जाएगा, फॉरवर्ड नहीं किया जाएगा उसकी डेस्टिनेशन पे। ठीक है, अगला है सस्पेक्टेड आर्टिकल, ऐसे आर्टिकल जो कि सस्पेक्ट हो चुके हैं, ठीक है दोस्तों, या उन पे कोई डाउट है, है ना, तो उन्हें मार्क किया जाएगा डाउटफुल करके, उन पे मार्क किया जाएगा और ऑफिस ऑफ डेस्टिनेशन पे भेज दिया जाएगा, यानी कि वहाँ भेज दिया जाएगा जहाँ का उसमें एड्रेस था, डिलीवरी एड्रेस। ठीक है, और वहाँ पे open in presence presence of addressee, उस डाउटफुल आर्टिकल को ओपन किया जाएगा एड्रेसी के प्रेजेंस में। ठीक है दोस्तों, एड्रेसी की उपस्थिति में उस आर्टिकल को जो है ओपन किया जाएगा। अगर उसमें कुछ भी सस्पेक्टेड मिलता है, जो डाउट था वो वो क्लियर हो जाता है कि सही है, उसमें कुछ भी सस्पेक्टेड या फिर कुछ भी कानून के विरुद्ध मिलता है, तो जो भी उसकी एफआईआर वगैरह होगी, जो भी उसकी पनिशमेंट होगी, वो एड्रेसी को दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, अगला है इसमें इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेड पोस्टल आर्टिकल्स। ठीक है दोस्तों, इम्पोर्टेड का जैसा आपको पता होगा, इम्पोर्टेड का मतलब होता है जो कि विदेश से आते हैं हमारे देश में। ठीक है दोस्तों, उसको बोलते हैं इम्पोर्ट, जो यहाँ से जाता है उसको एक्सपोर्ट बोला जाता है। तो इम्पोर्टेड पोस्टल आर्टिकल्स, ऐसे आर्टिकल्स जो कि इम्पोर्ट किए गए यानी कि विदेश से आए, और उसमें है कॉइन्स, उसमें सिक्के हैं, बुलियंस है, यानी कि बुलियन का मतलब होता है सोना, जो शुद्ध सोना जो कि बिस्किट्स वगैरह के रूप में रखा जाता है, या फिर प्रीशियस स्टोन, या फिर कोई कीमती पत्थर है उसमें, या फिर जवाहरात है, ज्वेलरी है। ठीक है दोस्तों, उन सभी को भेजा जाएगा, पर उनकी जो कस्टम ड्यूटी है अगर वो पे कर दी जाएगी तो उसके बाद ही उन्हें रिलीज़ किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, विदाउट कस्टम ड्यूटी पे किए उन्हें नहीं भेजा जाएगा। ठीक है, अगला है हमारा दोस्तों article number 213, article bearing any matter which is prejudicial. ठीक है दोस्तों, to maintain of law and order. ऐसे आर्टिकल जिसमें कुछ, ये हिंदी में देख लेते हैं, कैसी किसी भी मामले पर कानून और व्यवस्था का रखरखाव के लिए पूर्वाग्रही होने वाले लेख, ऐसे आर्टिकल्स जिनमें आ, कानून के रखरखाव के लिए जुडिशरी से संबंधित कोई, यानी कि कोर्ट से संबंधित कोई लेख है, कानून के रखरखाव के से संबंधित कोई लेख है, लॉ एंड ऑर्डर से संबंधित कोई लेख है, आर्टिकल है, तो उनके लिए क्या होगा। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं number one, article cover directly cause loss injury to any community और पर्सन। ठीक है दोस्तों, ऐसे आर्टिकल देखा, जैसा कि हमने ये पढ़ा, ऐसे आर्टिकल जिनमें लॉ लॉ एंड ऑर्डर से संबंधित है ना दोस्तों, तो सबसे पहला है इसमें आर्टिकल कवर। ठीक है दोस्तों, ऐसा आर्टिकल या फिर उसका कवर ऐसा है जो डायरेक्टली लॉस कर रहा है, है ना, डायरेक्टली जिसके कारण लॉस हो रहा है किसी को, या फिर इंजरी हो रही है किसी को, कोई चोट लग रही है किसी कम्युनिटी को या फिर किसी पर्सन को, किसी एक व्यक्ति को या फिर किसी एक पूरे समुदाय को जिसकी वजह से चोट पहुँच रही है या फिर उनको कोई इससे आपत्ति है, तो वैसे आर्टिकल्स को R L O return letter office में भेज दिया जाएगा, उसे डिलीवर नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, दूसरे नंबर पे है इसमें Photo of offender on article, ठीक है दोस्तों, चैप्टर सिक्स ऑफ आईपीसी में आप इसे देख सकते हैं, वो भी आरएलओ में जाएगा, ठीक है दोस्तों, यानी कि रिटर्न लेटर ऑफिस में, ठीक है। ये photo of offender on article या ऐसे किसी ऑफेंडर का, यानी कि ऑफेंडर का मतलब हम समझ सकते हैं कि देशद्रोही टाइप कोई या फिर आतंकवादी, ऐसे किसी का फ़ोटो है अगर आर्टिकल पे, ऑफेंडर हो या जो कि उसका आर्टिकल पे फ़ोटो है तो वो भी नहीं डिलीवर होगा, वो भी आरएलओ हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आगे हमारा article which have anything written और प्रिंटेड, इम्प्रेस्ड और अटैच्ड टू एड्रेस साइड, ठीक है दोस्तों, ऐसे लेख जिसमें कुछ भी लिखा हुआ हो या फिर मुद्रित हुआ हो या फिर उभरा हुआ हो या फिर कुछ छपाया गया हो, है ना, जो कि एड्रेस साइड पे हो और उस साइड को वो अफेक्ट कर रहा हो, तो उनको क्या किया जाएगा। सबसे पहले तो एड्रेस साइड पे कुछ भी लिखना अलाउड नहीं है दोस्तों, है ना, और इसमें स्टैम्प नॉट इन यूज़, और या तो ऐसे अलाउड नहीं है, और स्टैम्प नॉट इन यूज़, अगर स्टैम्प भी यूज़ में नहीं की गई है तो उन्हें रिटर्न टू सेंडर कर दिया जाएगा, उन्हें फॉरवर्ड नहीं किया जाएगा, ठीक है दोस्तों, उन्हें रिटर्न टू सेंडर कर दिया जाता है, उन्हें फॉरवर्ड नहीं किया जाता है। तो दोस्तों आगे है हमारा सेक्शन फाइव, ठीक है दोस्तों, सेक्शन फाइव है दो सौ पंद्रह से दो सौ तैंतीस क्लॉज तक मनी ऑर्डर, तो ये चलन में नहीं है इतना, तो इसे नहीं पढ़ेंगे। और दो सौ चौंतीस से दो सौ चौवन में है टेलीग्राफिक मनी ऑर्डर, तो ये तो बंद हो चुका है और ये सिलेबस में भी नहीं है, ठीक है दोस्तों, तो इसे नहीं पढ़ेंगे। अब हम पढ़ेंगे आगे सेक्शन सिक्स यानी कि फिलेटली के बारे में। फिलेटली का मतलब क्या होता है, डाक टिकट इकट्ठा करने का शौक, ठीक है दोस्तों, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं जिन्हें डाक टिकट इकट्ठा करने का शौक होता है, पुरानी नई या कोई स्पेशल ओकेजन की, तो उन्हें फिलेटली कहते हैं, ठीक है। इसमें हम देखेंगे पोस्टेज स्टैम्प्स, ठीक है दोस्तों, तो जो पोस्टेज स्टैम्प्स होती है, डाक टिकट्स होती है, उन्हें इकट्ठा किया जाता है, ठीक है। इसमें क्या है, used primarily to prepay the charge of conveying articles to their destination, ठीक है। इसमें क्या है, डाक टिकटों को मुख्य रूप से ले, लेखों को उनके गंतव्य तक पहुँचने के लिए भुगतान के लिए जारी किया जाता है। जो डाक टिकटें हैं उनको जारी किया जाता है उनके गंतव्य तक पहुँचने के लिए पूर्व भुगतान के रूप में, ठीक है दोस्तों। आगे इसे देखते हैं, फिलेटली क्लब्स होते हैं, ठीक है दोस्तों, जो फिलेटली क्लब्स होते हैं वो थ्रू आउट वर्ल्ड होते हैं, वर्ल्ड होते हैं, ये पूरी दुनिया में होते हैं फिलेटली क्लब्स, यानी कि डाक टिकट इकट्ठा करने के जो शौकीन लोग होते हैं उनके क्लब्स होते हैं और ये पूरी दुनिया में आपको मिल जाएंगे। ये क्लब्स क्या करते हैं वो भी देख लेते हैं। Help members to obtain stamps of other countries. ठीक है दोस्तों, जो फिलेटली क्लब्स होते हैं वो अपने मेंबर्स को, है ना, हेल्प करते हैं, यानी कि दूसरे कंट्रीज़ के डाक टिकट इकट्ठा करने के लिए। ठीक है दोस्तों, उनको प्रोवाइड करवाते हैं वो डाक टिकट दूसरे कंट्रीज़ के। जैसे कि अगर आपको इंडिया से फिलेटली क्लब से आप जुड़े हैं और आपको शौक़ है डाक टिकट इकट्ठा करने का, क्लब से जुड़ते हैं आप, तो आपको विदेशों में और कंट्रीज़ के डाक टिकट भी आप इकट्ठा कर सकते हैं। आगे हमारा फिलेटलिक ब्यूरक्स। ठीक है दोस्तों, ये क्या करते हैं, all state capitals, important city, philately counters of important PO. ठीक है दोस्तों, ऑल स्टेट कैपिटल्स, हर एक स्टेट के कैपिटल, हर एक स्टेट की राजधानी में, राजधानी में, इम्पॉर्टेंट सिटीज़ में, ठीक है दोस्तों, फिलेटली काउंटर्स होते हैं, हर एक इम्पॉर्टेंट पोस्ट ऑफिस में ये मिलेंगे आपको, बड़े पोस्ट ऑफिस में। ठीक है दोस्तों, इनका काम क्या होता है, फॉर स्टैम्प कलेक्टर्स। ये किसके लिए होते हैं, जिनको स्टैम्प की कलेक्शन करनी होती है, उन्हें इकट्ठा करने का शौक होता है, सिर्फ उनके लिए होता है, है ना। Old issue available up to six months, छः महीने तक के पुराने जो इशू स्टैम्प्स होते हैं वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। Those who can not obtain personally open deposit account. ठीक है दोस्तों, जो पर्सनली नहीं आ सकते हैं उन स्टैम्प्स को लेने, वो डिपॉजिट अकाउंट खुलवाते हैं। ठीक है दोस्तों, जो डिपॉजिट अकाउंट होता है वो वो खुलवाते हैं। आगे देखते हैं, आगे domestic philately deposit account system. ठीक है दोस्तों, अभी हम डिपॉजिट अकाउंट देख लेते हैं क्या आता है। Available at all philatelic bureau. ठीक है दोस्तों, हर एक फिलेटिकल ब्यूरो में आपको ये अवेलेबल मिल जाएगा, यानी कि हर एक मेजर जो सिटी होती है, बड़ी सिटी होती है, बड़े पोस्ट ऑफिस होते हैं, इंपॉर्टेंट पोस्ट ऑफिस, वहाँ पे आपको ये मिल जाएंगे। Account holder can have new commemorative और special issue stamp first day cover information sheets. ठीक है दोस्तों, अकाउंट होल्डर जो है वो हर एक इम्पॉर्टेंट जो न्यू या स्पेशल इशू स्टैम्प्स होती है, फर्स्ट डे कवर इंफॉर्मेशन होती है, वो सब कुछ उन्हें मिल जाएगा ऑटोमेटिकली, वो उनके जो अकाउंट में है वो आ जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा, उन्हें आने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर वो पर्सनली नहीं आ सकते तो ही अकाउंट खुलवाते हैं ना दोस्तों। आगे है हमारा। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा फिलेटली के बारे में। आगे है हमारा सेक्शन सेवन जो कि है पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के बारे में। ठीक है दोस्तों, ये हम प्रोडक्ट एंड सर्विसेज में पढ़ेंगे और इंडियन पोस्ट वेबसाइट से पढ़ेंगे। ये हम बाद में करेंगे, आज के लिए इतना ही। आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। बाकी आशा करते हैं आप सभी हमारी क्लासेस से आपको क्लासेस पसंद आ रही है। अगर आ रही है तो आप लाइक कर दें। ठीक है दोस्तों, अभी ये हमारा यहाँ पे पीओ गाइड वन ख़त्म होता है। बाकी हम पीओ गाइड टू इसके बाद शुरू करेंगे यहाँ से आगे। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।